Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ how to apply white kajal. तो ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो कैसे हम white kajal को अप्लाई कर सकते हैं जिससे हमारी आईज़ बिगर दिखे और ब्यूटीफुल दिखे, तो वो जान लेते हैं। अगर आपकी आईज़ छोटी-छोटी है तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। ये white kajal को यूज़ करने से आईज़ काफ़ी वाइडर दिखती है, काफ़ी अच्छा लुक भी आता है। तो ये मैंने यहाँ पे लिया है ये काजल, ये मैंने NY bae की White Kajal यूज़ किया है। आप कोई भी White Kajal यूज़ कर सकते हैं, कोई इशू नहीं होगी। तो इसे इस तरह से अप्लाई करना है। पहले तो अच्छे से वाटर लाइन पे अप्लाई करना है, थोड़ा सा स्किन को स्ट्रेच करके इस तरह से अप्लाई कर लेना है अपने आईज़ पे। फिर जैसे आपको अप्लाई करना है, थिन या थिक जैसे भी रखनी है तो वैसे करना है। तो थिन रखने के लिए बस इतना ही रखना है, बस इतना ही तक अप्लाई करना है। और अगर आप थोड़ा और थिक करना चाहते हैं तो एक स्ट्रोक और अप्लाई करना है। अब हल्की सी इनर कॉर्नर पे अप्लाई करना है, फिर थोड़ा ब्लेंड कर लेना है। इससे क्या होगा कि आईज़ काफ़ी अच्छी दिखेगी, आईज़ बिगर दिखेगी और इससे काफ़ी फ्रेश जैसा लुक भी आता है और आईज़ डिफाइन दिखती है। और अगर आप ग्लैमरस लुक, लुक चाहते हैं तो आपको एक स्ट्रोक और इसके बाद अप्लाई करना है। इनर कॉर्नर में अप्लाई फिर से कर लेना और फिर से स्मज कर लेना है हल्का सा, तो इससे ग्लैम लुक आ जाता है। फिर आप चाहें तो फिर इसके नीचे से ब्लैक काजल अप्लाई कर सकते हैं। आपको इसे लोअर लैश पे अप्लाई करना है, White kajal के ऊपर अप्लाई नहीं करना है, उसके नीचे अप्लाई करना है। ये देखिए, तो इस तरह से अप्लाई करने से ये काफ़ी अच्छा दिखता है, काफ़ी ग्लैमरस लुक आता है, आईज़ काफ़ी डिफाइंड दिखती है। तो काफ़ी ईज़िली ये white kajal अप्लाई हो जाता है, आप फिर देख ही सकते हैं। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए thanks for watching. मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक।